Welcome back to my YouTube channel linguistic and literaturenotes। आज का हमारा टॉपिक है Ode on a Grecian Urn by John Keats, जिसको 1819 में लिखा गया था। फर्स्ट टाइम इसको जिस कलेक्शन में पब्लिश किया गया वो था Annals of the Fine Arts। इसको अनोनमसली इस कलेक्शन में पब्लिश किया गया था। इसके अंदर टोटल 5 स्टेंजाज हैं। हर स्टेंजा 10 लाइन के अंदर ऑर्गेनाइज किया गया है। बात करें पोएम के स्ट्रक्चर की तो हमें इसके अंदर जो राइम स्कीम स्टार्ट में दिखाया जाता है वो ए बी ए बी है और ये एंड होता है मिल्टोनिक सोनेट के साथ। अगर बात करें पहले और पांचवें स्टेंजा के यानी फर्स्ट और फिफ्थ स्टेंजा के, तो उसके अंदर जो राइम स्कीम यूज़ किया गया है वो है C D E D C E और जो सेकंड स्टेंजा है वो फॉलो करता है rhyme scheme C D E C E D, जबकि जो थर्ड और फोर्थ स्टेंजाज हैं उसके अंदर राइम स्कीम हमें मिलता है C D E C D E। ये है हमारे पोएम का स्ट्रक्चर जिसके तहत इस पोएम को लिखा गया है। पोएम में Ode on a Grecian Urn, जो ग्रेशियन अर्न है वो सिंबलाइज करता है इंटरट्विनिंग ऑफ लाइफ और डेथ को। सेंट्रल आइडिया इस पोएम में हमें इमोर्टैलिटी ऑफ आर्ट का दिया गया है। पोइट ने लाइफ को इम्परमानेंट, आर्ट को परमानेंट कहा है इस पोएम में, क्योंकि जो लाइफ है वो ख़त्म हो जाती है with the passage of time, यानी वो मॉर्टल है, लेकिन जो आर्ट है वो इमॉर्टल है, वो with the passage of time ख़त्म नहीं होता क्योंकि वो एक तस्वीर है, उसको जो है ना मौत नहीं आ सकती। इस वजह से जो आर्ट है वो इमॉर्टल है, वो हमेशा हमेशा के लिए है। इसके अलावा पोइट हमें इस पोएम में बताता है ब्यूटी और ट्रुथ के बारे में कि क्या है, जो ब्यूटी है वो ट्रुथ है और ट्रुथ ही ब्यूटी है। पहले स्टेंजा में शायर अर्न से एड्रेस होकर कहता है कि तुम्हारी जो शादी है, तुम्हारा जो ब्याह है वो टाइम और साइलेंस से हुआ है, क्योंकि तुम बहुत ही सालों से ऐसे ही चुप करके एक जगह पे खड़े हो और ये जो टाइम के चेंजिंग है इसका तुम पर कोई भी असर नहीं हुआ। इस वजह से जो तुम्हारा ब्याह है वो टाइम और जो साइलेंस है उसके साथ हुआ है। शायर कहता है कि ये अर्न हमें पास्ट के बहुत सारी जो स्टोरीज़ हैं वो सुनाता है, जैसा कि कोई सिल्वियन जो हिस्टोरियन है वो हमें बहुत सारी कहानियाँ बताता है। फिर पोइट यानी शायर अपने रियल वर्ल्ड ऑफ एक्सपीरियंस को अपने आइडियल वर्ल्ड ऑफ इमेजिनेशन से कंपेयर करता है। पोइट कहता है कि जो मेरा रियल वर्ल्ड ऑफ एक्सपीरियंस है वो आइडियल वर्ल्ड ऑफ इमेजिनेशन से बहुत ही अपोजिट है, क्योंकि मेरी दुनिया में मुझे सुकून नहीं है, जबकि जो आइडियल वर्ल्ड ऑफ इमेजिनेशन है वो मेरी दुनिया से बहुत डिफरेंट है, वहाँ पर सुकून है। बाकी स्टेंजा में पोइट इस वंडर में है कि जो इस अर्न पर पिक्चर्स बनाई गई हैं वो क्या कहना चाह रही हैं, क्योंकि वो बहुत ज़्यादा कंफ्यूज है, वो क्यूरियस है ये जानने के लिए कि अर्न हमें क्या बताना चाह रहा है। तो वो इसी कोशिश में लगा हुआ है कि किसी तरीके से उसको अर्न पर बनाई हुई तस्वीरों के बारे में कुछ पता चल सके। उन तस्वीरों से वो हमें कुछ बताने की कोशिश करता है जो कि गॉड्स, मैन, परसूट, एस्केप के बारे में है। पोइट अर्न पर बनाई हुई एक तस्वीर के बारे में बात करता है जो कि लवर और बिलव्ड के बारे में है। वो कहता है लवर अपने बिलव्ड के पीछे भाग रहा है कि उसको पकड़ सके और प्यार कर सके, लेकिन जो उसका बिलव्ड वन है वो उससे बहुत दूर है और वो उसे पकड़ नहीं पा रहा। और यही जो चीज़ है वो उन्हें इमोर्टल बनाती है क्योंकि वो तस्वीर में है, वो एक दूसरे को कभी भी पकड़ नहीं पाएंगे। इस तरीके से जो लवर है वो हमेशा अपने बिलव्ड के पीछे भागता रहेगा और उनकी मोहब्बत इस तरीके से एक दूसरे के लिए बढ़ती जाएगी, कभी भी कम नहीं होगी, क्योंकि वो दोनों एक दूसरे को मिल नहीं सकते। इस वजह से उनकी जो मोहब्बत है वो हमेशा ऐसी ही रहेगी। स्टैंजा नंबर टू में poet heard melodies versus unheard melodies के बारे में बात करता है। वो कहता है कि वो मेलोडीज़ जो हमने सुनी हैं वो बहुत ज़्यादा स्वीट हैं, लेकिन आप उन मेलोडीज़ के बारे में क्या कहना चाहेंगे जिनको आपने अभी तक सुना नहीं है, तो उनके बारे में आप क्या कहना चाहेंगे कि वो और ज़्यादा स्वीटर होंगे एज़ कम्पेयर टू वो मेलोडीज़ जो आपने सुन रखे हैं। वो कहता है कि एक पाइपर है जो कि एक ट्री के नीचे बैठा हुआ अपने पाइप से एक सॉफ्ट म्यूज़िक प्रोड्यूस कर रहा है, जिसको हम अपने फिज़िकल ईयर्स के ज़रिए से नहीं सुन सकते, लेकिन हम उसको फील कर सकते हैं, अपने स्पिरिचुअल ईयर्स के ज़रिए से उसको सुन सकते हैं, क्योंकि वो बहुत ज़्यादा स्वीट है, इस वजह से हम उसे अपने फिज़िकल ईयर से नहीं सुन सकते। तो पोइट कहता है कि जो पाइपर है वो हमेशा ही ऐसे अपने लवर के लिए गीत गाता रहेगा, वो हमेशा उसे ऐसे ही मोहब्बत करता रहेगा। वो कहता है लवर अपने बिलव्ड को किस करना चाहता है, लेकिन वो कभी भी उसे किस नहीं कर पाएगा, वो उसे प्यार नहीं कर पाएगा, वो उसके पास नहीं जा पाएगा। इस वजह से जो उसकी मोहब्बत है अपने बिलव्ड के लिए वो कभी भी कम नहीं होगी। तो उसकी बिलव्ड वन हमेशा ऐसे ही ब्यूटीफुल रहेगी, हमेशा ऐसे उसके पास रहेगी, क्योंकि वो उससे दूर नहीं भाग सकती। इस वजह से उसे कोई गम भी नहीं है कि ये मुझसे दूर चली जाएगी, और उसे इस बात की फ़िक्र भी नहीं करनी चाहिए क्योंकि दोनों आर्ट के अंदर चेंज हो चुके हैं, दोनों इमोर्टल हो चुके हैं। स्टैंजा नंबर थ्री में पोइट खुश होकर कहता है कि देखो वो जो बिलव्ड वन है और उसका जो लवर है वो हमेशा ऐसे ही रहेंगे, वो हमेशा खुश रहेंगे, एक दूसरे से मोहब्बत करते रहेंगे, हमेशा यंग रहेंगे, वो हमेशा ऐसे ही खुशी के गीत गाते रहेंगे। क्यों? क्योंकि उनकी जो फीलिंग्स हैं वो एक दूसरे के लिए कभी भी ख़त्म नहीं होंगी, क्योंकि वक्त का उन पर कोई असर नहीं हो रहा, क्योंकि वो आर्ट के अंदर चेंज हो चुके हैं, वो एक दूसरे को पा नहीं सकते, इसलिए उनका जो लव है एक दूसरे के लिए वो हमेशा ऐसे ही यंग रहेगा। क्योंकि हमारे रियल वर्ल्ड में जो इंसानों की मोहब्बत हैं, उनके जज्बात हैं, फीलिंग्स हैं, इमोशंस हैं, वो वक्त के साथ साथ चेंज होते रहते हैं, वो वक्त के साथ साथ कम होती रहती है। लेकिन वो लवर और बिलव्ड जो तस्वीर के अंदर दिखाए गए हैं, जो अर्न के ऊपर बनाई गई है, वो हमेशा एक दूसरे के लिए यंग रहेंगे। उनकी मोहब्बत हमेशा एक दूसरे के लिए ऐसे रहेगी क्योंकि वो आर्ट का हिस्सा बन चुके हैं और जो चीज़ आर्ट का हिस्सा हो जाती है उसे टाइम के बदलने से कोई फ़र्क नहीं पड़ता, उसे जो है ना डेथ कहीं भी नहीं लेकर जा सकती क्योंकि वो परमानेंट है। स्टैंजा नंबर फोर में पोइट हमें बताता है कि एक कुर्बानी के जानवर को एक प्राइस्ट लेकर जा रहा है ताकि वो कुर्बानी कर सकें। गांव के लोग उसके पीछे पीछे हैं। उन्होंने कुर्बानी के उस जानवर को बहुत प्यारा सजाया हुआ है। पोइट बहुत हैरान होता है कि ये लोग कौन हैं, ये कहाँ जा रहे हैं और वो गांव जो वो छोड़ कर जा रहे हैं क्या वो हमेशा के लिए खाली हो जाएगा और हमें वहाँ बताने के लिए कोई भी नहीं रहेगा कि ये कौन लोग थे, कहाँ से आए, कहाँ चले गए। स्टैंजा नंबर फाइव में पोइट अर्न को डिफरेंट वे के अंदर डिस्क्राइब करता है कि वो एक एटिक शेप है। वो यहाँ पर अर्न को पर्सोनिफाई करता है, उसको ह्यूमन क्वालिटी देता है कि ये एक हिस्ट्रियन है जो हमें डिफरेंट स्टोरीज सुनाता है। ये सेंचुरीज से चुपचाप एक जगह पे खड़ा है, लेकिन फिर भी ये हमें बहुत सारी स्टोरीज सुनाता है। वो बताता है कि जो अर्न है उसका ब्याह टाइम से हुआ है, लेकिन ये फिर भी इमोर्टल है क्योंकि जो चीज़ आर्ट का हिस्सा बन जाती है वो इमोर्टल हो जाती है। तो पोइट कहता है कि जो ब्यूटी है वो ट्रुथ है और जो ट्रुथ है वो हमेशा ब्यूटीफुल होता है। इसके अलावा वो कहता है कि अगर अर्न डेथलेस है तो ये लाइफलेस भी है। इसके अलावा इस पोएम में कुछ सिंबल्स का यूज़ भी किया गया है, जैसे कि the Grecian urn. Grecian urn symbolize करता है टाइमलेस आर्ट और ब्यूटी को। ये हमें दिखाता है कुछ ऐसे सीन्स जो कभी भी चेंज नहीं होते, जिनको कभी बुढ़ापा नहीं आता, और ये कंपेयर करता है इंसान की ज़िंदगी से जिसको डेथ छीन कर ले जाती है, लेकिन जो आर्ट है वो इमोर्टल है, वो परमानेंट है, जबकि इंसान की ज़िंदगी इम्परमानेंट है, फ़ना हो जाने वाली है। इसके अलावा इसके अंदर सिंबल यूज़ किया गया है the lovers का। जो लवर है वो हमेशा हमेशा के लिए फ्रोज़न है, वो हमेशा ऐसे ही अपने बिलव्ड वन को प्यार करता रहेगा। ये सिंबलाइज करता है इटर्नल लव और डिज़ायर को। जो लवर है वो हमेशा अपने बिलव्ड वन को चेज़ करता रहेगा और उसका ये जो चेजिंग है ये कभी भी कंप्लीट नहीं होगा तो ये हमें बताता है एक अनएंडिंग मोमेंट के बारे में, क्योंकि वो आर्ट के अंदर हैं, वो फ्रोज़न हैं, तो उनका जो लव है वो कभी भी कंप्लीट नहीं होगा, और कंप्लीट नहीं होगा तो इस वजह से वो इमोर्टल है, उसको बुढ़ापा नहीं आएगा, वो कभी ख़त्म नहीं होगा, क्योंकि जो मोहब्बत हासिल हो जाती है वो वक्त के साथ साथ ख़त्म हो जाती है। लेकिन चूँकि ये लोग आर्ट का हिस्सा हैं तो इसलिए ये कभी भी एक दूसरे को पा नहीं सकते, तो इनकी मोहब्बत भी कभी भी ख़त्म नहीं होगी। देन हमारे पास आता है द ट्रीज़ एंड पाइप। जो ट्री और म्यूज़िकल पाइप्स हैं वो रिप्रेजेंट करते हैं नेचर और क्रिएटिविटी को। ये हमें आइडिया ऑफ इटर्नल ब्यूटी और इंस्पिरेशन के बारे में बताते हैं। ये हमें उस वर्ल्ड के बारे में बताते हैं जो अर्न के बाहर है और जो अर्न के अंदर है, क्योंकि पोइट को लगता है कि जो उसका रियल वर्ल्ड है और अर्न के अंदर जो बताया गया आइडियल वर्ल्ड है, दोनों टोटली डिफरेंट हैं। रियल वर्ल्ड के अंदर उसे बहुत ज़्यादा प्रॉब्लम्स फेस करनी पड़ रही हैं, उसे कहीं भी सुकून नहीं मिल रहा, जबकि जो आइडियल वर्ल्ड है वो इमॉर्टल है, वो इम्परमानेंट है, वो आर्ट का हिस्सा है, इसी वजह से उसके अंदर सुकून है। Thank you so much for your participation. हमारा आज का टॉपिक यहीं पर ख़त्म होता है। वीडियो पसंद आई है वीडियो को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को दबाना ना भूलना, ताकि ऐसी और ज़्यादा वीडियोज़ आप लोगों को टाइम पर मिल सकें।